हाथसे में एक और स्कूली छात्र की मौत हो गई सॉल्ट लेक में एक दर्दनाख हाथसे में चौथी कक्षा के एक छात्र की मौत हो गई दो अन्य की हालत गंभीर है मालुम हो कि दो बसों की टकर में बच्चे की मौत हो गई प्रतक्ष तर्शियों का दावा है कि रूट संख्या 25 ए पर दो बसे अनी अंतुरत गती से दोड रही थी उसे दोरान एक स्कूटी को टकर मार दी, तीनों नीचे गिर गए उन्हें उल्टा डांगा के एक रिजी अस्पताल में ले जाया गया जहां एक छातर की हालत खराब होने के कारण उसे अन्यतर रेफर कर दिया गया वहां चिकित्सा के दोरान उस छातर की मौत हो गई ये खबर आते ही एमबाई बास के पास उत्तेजित लोगों ने बसों में तोड़ फोर शुरू कर दी लोगों का अभ्योग है कि आये दिन यहां बसों की रेशारीशी के कारण दोर घटनाए होती है निए प्पलीस आओ के रेशारीशी के पास के पीक्षान के दिन यहां बसों aí घय को ही जो से आथा लोगों की जो नाटका शेजांक से बुछतेगरे शेकिकोरे बुछतेगरे चेपे दिये लें स्थानी सुत्रों के रुसार एक महीला स्कूल की छुट्टी के बाद अपने भांजी और दो वर्ष की बेटी के साथ स्कूटी पर केश्टोपूर से अपने घर गुलमाट लोट रही थी तभी दो बसे रेस लगा रही थी और उन्होंने स्कूटी को टक्कर मार दी टीनों गिर गए इन में से छात्र की मौत हो गई मृतक की मौसी और बहन गंभीर हालत में अस्पताल में भरती हैं मालूम हो कि मृतवच्चे का नाम आयूश पाइक है वकेश्टोपूर के एक निजी स्कूल में चौती कक्षा में पढ़ता था इस घटना के बाद आक रोशित भीर ने सड़क जाम कर दिया कई बसों में तोड़ फोड़ भी की गई उन्होंने पुलिस निगरानी पर लापरवाही का आरोप लगाया स्तिती को समालने के लिए पुलिस मौके पर पहुची निवासियों का दावा है कि जिस इलाके में घटना हुई वहां सिविक वॉलिंटियर्स कोई काम नहीं करते बैट कर फोन देखते रहते हैं वे ये नहीं देखते कि गाली ठीक से चल रही है या नहीं एक प्रत्यक्ष दर्शी ने कहा जब बस ने उन्हें टककर मारी तो कोई भी पुलिस उनके बचाओ में नहीं आया पुलिस का करतब भी क्या था एंबुलेंस को बुला कर जल्दी से अस्पताल में भरती कराना चाहिए था ऐसा करने के बज़ाए वो बस के पीछे भाग रहा था उम्रा और हज के सफर पर चले अल जन्नाह टूर एंड ट्रेवल्स के जरीए यूज डिसकाउंट पर जहां मुनास्ते पैकेज में आपको अच्छी से अच्छी सर्विस प्रोवाइड की जाएंगी आपको मिलेगी बेस्ट फ्लाइट, बेस्ट होटल्स वो भी बिलकुल मक्का और मदीना के करीब खाने में रहेगी बूफे सर्विस तो फिर दिये हुए नमबर पर कॉल करके और अभी उम्रा के सिट बूप करे इस नमबर पर